फ्रेंड, आप आईएएस के दैनिक हिंदी संपादकीय विश्लेषण में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम डिस्कस करने वाले हैं तीन आर्टिकल। इसमें से पहला आर्टिकल है, एक आर्टिकल है ये जन जन के सहयोग से स्वच्छ भारत है, जो कि गजेंद्र सिंह शेखावत जी जो अपने की केंद्रीय जल शक्ति मंत्री भी हैं, है ना, तो ये इनका काफ़ी अच्छा आर्टिकल है, तो इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। ये अपनी जो हाल ही में दो अक्टूबर को भी अब यहाँ पर प्लास्टिक्स रिमूव से रिलेटेड नई मतलब सरकार नया वो कदम उठाने जा रही है, तो उससे संबंधित मतलब कि इसके पहले जो स्वच्छता अभियान 2014 से शुरू हुआ था, तो उससे लेकर के उसमें जो भी उसके अच्छे परिणाम देखने को मिले हैं, तो उससे संबंधित ये आर्टिकल डिस्कस करता है, तो उसी के बारे में हम इस आर्टिकल में डिस्कस करेंगे। और दूसरा अपना आर्टिकल होगा जो कि ये बदलाव और आशंकाएँ से रिलेटेड ये आर्टिकल है, यानी कि ये जो अपनी जैसे चौथी औद्योगिक क्रांति की बातें हो रही हैं, है ना, तो उसमें से जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो गया, है ना, और रोबोट्स रोबोट वगैरह हो गया, इन चीज़ों को जो यूज़ होगा, तो उससे जो है तो इस आर्टिकल में जो आने वाले मतलब कि एम्प्लॉयमेंट से रिलेटेड चीज़ें हैं, तो उसमें जो खतरे की आशंका व्यक्त हो रही है, तो उस आर्टिकल में इस चीज़ को काफ़ी अच्छे से डिस्कस किया गया है कि इसमें किस प्रकार की इसकी चुनौतियाँ हैं और किस प्रकार से रोज़गार को भी एक प्रकार से उसका सब्सटीट्यूशन की ज़रूरत है और नए ढंग से लोगों को नए स्किल की ज़रूरत है, तो उस बारे में ये आर्टिकल डिस्कस करता है, जो कि काफ़ी अच्छा आर्टिकल है, हम लोग डिस्कस करेंगे इस बारे में। और एक ये तीसरा आर्टिकल अपना है जो कि इकोनॉमिक्स रिलेटेड है, ये आर्थिक झंझावात के दौर में कारगर रणनीति, यानी कि इसमें से जो मतलब कि वर्तमान की जो आर्थिक स्थिति भारत की है, जिस दौर से भारत गुजर रहा है, तो उससे रिलेटेड जो माइनर इकोनॉमिक्स की जो टर्मिनोलॉजी है या जो इसमें से मतलब कि जिस प्रकार की समस्या को मतलब भारत वो कर रहा है, तो उसी से संबंधित ये आर्टिकल है, उसके बारे में डिस्कस करता है, तो काफ़ी अच्छा आर्टिकल है, इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो हम चलते हैं अपने नेक्स्ट आर्टिकल, अपने आर्टिकल पे। ये पहला आर्टिकल है, ये आर्थिक झंझावात के दौर में कारगर रणनीति। हाँ, तो इस आर्टिकल में जैसे कि भी यहाँ पास जो है तो सरकार जीडीपी के भी जो आंकड़े आए थे, तो उसमें से पाँच फीसदी वृद्धि दर जो कि दो हज़ार उन्नीस बीस की पहले तिमाही में आए थे, तो इससे निश्चित तौर पे सरकार को और अपनी इकोनॉमी की जो पहले से जो पूर्ववर्ती इसकी वृद्धि दर थी, तो उसमें से एकाएक इस तरह के परिवर्तन आना निश्चित तौर पे भारत की अर्थव्यवस्था के लिए एक चुनौती का ही संदेश है और एक मंदी का ही बहुत ही मतलब एक संकेत ही प्रदर्शित करता है। तो यहाँ पर जो इसमें से कुछ इसके लिए ये चीज़ें भी जिम्मेदार हो सकते हैं कि जैसे अपने ए, सरकार जो हमारी दो हज़ार चौदह से सरकार ये बनी थी, तो इसमें से जो एनपीए वगैरह का काफ़ी ज़्यादा बोझ था ना, तो उससे जो ये सार्वजनिक बैंक एनपीए के बोझ से दबे थे, तो वो भी एक प्रकार से सरकार को एक विरासत के तौर पे ही मिले थे, मतलब कि वो आगे ही सरकार को ही इन चीज़ों से इन चीज़ों का सामना करना पड़ा। वहीं इसमें से इस सरकार के सामने एक सकारात्मक बात ये थी कि जो तेल का जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे जो क्रूड ऑयल थे उसके दाम भी मतलब कि ठीक ठाक निचले स्तर पे थे, है ना, ज़्यादा हाई रेट उसके नहीं थे, तो उससे जो है तो ज़्यादा अपना यानी कि हमें ज़्यादा समस्याओं का सामना नहीं करना पड़ा। और वहीं जो है तो अपनी जो घरेलू महंगाई की स्थिति भी थी वो भी एक प्रकार से कंट्रोल ही कंट्रोल थी। तो इसलिए ये जो है तो इस सरकार के लिए एक सकारात्मक ये पहलू थे। इस कारण जो है तो इकोनॉमी में ज़्यादा समस्याएँ नहीं देखने को मिली थी, है ना। तो वहीं जो कुछ लोग जैसे सरकार के समर्थक हैं तो उन लोगों का जो अभी ये दावा है, हालांकि सरकार के जो ये पाँच परसेंट की जो जीडीपी ग्रोथ रेट जो दिखाई गई है पाँच परसेंट, तो उसमें भी लोग इसको भी जस्टिफाई करने में लगे हुए हैं कि ये जो मतलब कि भारत की पाँच फीसदी की जो वृद्धि है तो वो भी अब भी जो है तो विकसित देशों से उसका कंपैरिजन कर रहे हैं, है ना, जो कि एक बहुत ही ज़्यादा एक प्रकार से इसको कह सकते हैं कि मतलब बहुत ही निम्न स्तर की बातें हैं कि जैसे जी सेवन के देश हैं उनके साथ यदि इस तरह की तुलनाएँ की जाए तो ये अप्रासंगिक है, क्योंकि जो अधिकतर जो भारतीय हैं तो अभी तो वो अभी मूलभूत चीज़ों से ही जूझ रहे हैं ना, उनके भी सामाजिक और स्वास्थ्य संबंधी, रोज़गार संबंधी वो पूरी तरह से उन चीज़ों का लाभ नहीं मिल पा रहा है यहाँ पास। और जबकि अदर कंट्रीज़ के विकसित देशों की तुलना की जाए तो वहाँ पास तो ये चीज़ें मूलभूत आवश्यकता तो बहुत मतलब टॉप लेवल पे हैं, बहुत चीज़ें वहाँ पास बेहतर तरीके से लोगों के जीवन का जो लिविंग स्टैंडर्ड है तो काफ़ी ज़्यादा हाई है ना। तो उससे यदि हम यहाँ पास कंपेरिजन करें तो वो तो बिल्कुल ही किसी मतलब कि कोई उसका तुल उसकी तुलना ही नहीं, तो ये तो कहना बिल्कुल भी गलत बात है ना। और इसमें से ये यहाँ पास ये भी मतलब कि इसके लिए मुख्य जिम्मेदार इस चीज़ को भी कहा जा सकता है कि जो हमारी जो मांग है तो पूरी तरह से मांग एक प्रकार से बहुत ही लो निचले स्तर पे आ गई है, चाहे वो ग्रामीण मांग हो, है ना, और चाहे शहरी क्षेत्र की मांग हो। तो इसके बहुत से कारण हो सकते हैं। इससे यहाँ पर जो राइटर ने कुछ कारण यहाँ पास सजेस्ट किए हैं कि जैसे इसमें से एक तो जैसे है कि उसको जो तिहरी बही खाते की समस्या इसको ज़्यादा, यानी कि यहाँ पास फोर्सली राइटर ने कहा है कि जो तिहरी बही मतलब तिहरी बही खाते की समस्या, यानी कि ये जो है तिहरी बही खाते की जो समस्या, मतलब कहने का तात्पर्य यह है कि जो अपने जैसे जो लोग होते हैं कि वो अपने क्रेडिट या डेबिट कार्ड के ज़रिए जो है तो कुछ ई एम आई वगैरह उसके ज़रिए जो है तो मासिक किस्त या उस पर जो है तो कुछ जैसे लोन वगैरह या कोई चीज़ें फाइनेंस करवा लेते हैं, ठीक है, तो और फिर उसका सेवा लेते हैं, ठीक है, तो उन उत्पादों का तो वही जो है तो तिहरी बही खाते के अं-, अंदर अंतर्गत आती हैं। और वहीं दोहरे बही खाते की जो समस्या भी वो भी निजी क्षेत्र के बड़े कर्जदारों और कर्जदाताओं को भी प्रभावित कर रही थी, जिसकी वजह से 2008 से लेकर के 12 के दौरान जो तो एक प्रकार से गैर जिम्मेदारी ढंग मतलब कि बिना व्यवस्थित तरीके से ही जो तो बहुत भारी मात्रा में कर्ज भी बांटे गए थे, है ना। तो ये भी समस्याएं मतलब कि चुनौतियाँ रहीं। तो ये जो है तो इसके लिए मतलब कि जिम्मेदार चीज़ें थी जो कि हमारी वर्तमान की आर्थिक स्थिति ये इस समय पे है। वहीं जो है तो जीएसटी की जो रिफंड वगैरह तो उसकी काफ़ी ज़्यादा लचरता देखने को मिली थी। तो इस तरह की समस्याएं देखने को मिली। वहीं जो है तो ये जो हमारी ए, मतलब लोग जो है तो मतलब ये रिफंड जीएसटी रिफंड की ये जो स्लो प्रोसेस भी है, ये भी एक प्रकार से इस चीज़ को हमारी जो इकोनॉमी है उसको एक प्रकार से मंद करती है, बहुत ही ज़्यादा स्लो ये प्रोसेस है। और इसी के साथ ही जो तो लोग भी अब जो ई एम आई वगैरह का भुगतान वगैरह है तो उसको ज़्यादा अपना इंक्रीज़ नहीं करना चाहते हैं ना। वो जो अपनी जो तिहरी बही खाते की जो समस्या की बात हुई थी तो उसी में से लोग है ना, तो ये जो साथ ही जो तो भारतीय उत्पाद हैं तो उनको जी उनकी जो विदेश में मांग है तो वो भी बहुत ज़्यादा कम हुई है। उसके पीछे कारण ये है कि जो अपना रुपये रुपया है तो उसका जो है तो काफ़ी ज़्यादा मतलब अधिमूल्यन हो गया है। अधिमूल्यन यानी कि जो इसका रिवैल्यूएशन हो गया है, revaluation in the sense of कि रुपए की जो वो है डॉलर के अपेक्षा थोड़ा रुपया अपना मजबूत हो गया है। तो उसके पीछे इस चीज़ को कारण बताया जा रहा है कि जो विदेशों में हमारे भारतीय उत्पादों की जो मांग है तो उसके कम होने का कारण ये है कि जो हमारा रुपया है तो थोड़ा सा उसका अधिमूल्यन हो हो गया है है ना। ये ये जो एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल पे कुछ थोड़ा रुपये को जो है तो थोड़ा स्ट्रांग बनाया गया है, तो इसकी वजह से ये भी एक कारक इसमें एक फैक्टर है। वहीं जो रिज़र्व बैंक है उसके गवर्नर मतलब कि रिज़र्व बैंक गवर्नर ने भी जो है तभी सितंबर में ही आईएमएफ की जुलाई उन्नीस रिपोर्ट का भी हवाला देकर उन्होंने भी ये कहा था इस चीज़ के बारे में कि जो रुपए की वास्तविक प्रभावी विनिमय दर है तो इसके सही मूल्य के करीब है ना। इस चीज़ को मतलब कि जो है तो आरबीआई ने जुलाई रिपोर्ट में भी कहा है कि जो रुपए के रियर दर जो है छः मुद्राओं के समूह समूह की तुलना में ट्वेंटी फोर पॉइंट सिक्स फ़ीसदी ज़्यादा है। यानी कि इस चीज़ को ये थोड़ा सा इस चीज़ पे ध्यान देता कि जो रियर मतलब कि वास्तविक प्रभावी विनिमय दर है तो ये क्या है कि जैसे कोई भी रुपए की परिवर्तनीयता की बात की जाए कि जैसे कोई देसी हमारी जैसे रुपया है, ठीक है, तो रुपया जो करेंसी है तो इसकी जो परिवर्तनीयता है तो अन्य करेंसी के उस पर एक रेशियो में जैसे कि हमारा जो है तो सत्तर रुपये का एक डॉलर वर्तमान में चल रहा है, तो ये परिवर्तनीयता ही रुपये के है कि उसमें से जैसे उसकी विनिमय की किस प्रकार से वो एक्सचेंजेबल हो, ठीक है, और भी करेंसी के हिसाब से, तो उसमें से जो भारत की जो ये परिवर्तनीयता है तो जो छः मुद्रा हैं उनके समूह की तुलना में लगभग लगभग वो भी ज़्यादा है, ट्वेंटी फोर पॉइंट सिक्स फ़ीसदी ज़्यादा है, ठीक है, तो जिससे भी काफ़ी ज़्यादा प्रभावित होता है अपना ये जो है तो अपनी प्रतिस्पर्धा ज़्यादा देखने को मिल रही है, हमारे उत्पादों की मांग भी इसी वजह से और ज़्यादा कम हुई है, तो ये चीज़ें भी इसके लिए काफ़ी ज़्यादा मतलब जिम्मेदार हैं। और वही भारतीय बैंक और एनबीएफसी के जो भी बहुत ज़्यादा कर्ज बांटे गए थे उससे भी जो है तो घरेलू मांग बढ़ाने में मदद मिलती, लेकिन जो भारतीय वित्तीय संस्थान तो कर्ज जो है तो ये कर्ज बांटने में अब एक प्रकार से हेजिटेट हो रहे हैं। इसके पीछे रीज़न भी है कि इस प्रकार के भी जो डिफ़ॉल्ट वगैरह हुए, कई एनबीएफसी कंपनियां भी देखने को इस तरह के मामले देखने को मिल रहे हैं, तो इसलिए जो है तो जो कर्ज बांटने में भी उसमें कोताही बरती जा रही है, मतलब उसमें थोड़ा सा कंपनी कर्ज बांटने में जो संस्थाएँ हैं थोड़ा हिचकिचा रही हैं, है ना। और वहीं जैसे कि इसमें ये भी एक कहा जा सकता है कि जैसे जो चूककर्ता लेनदार हैं तो उधारी के समय जो है जमानत पर दी गई संपत्ति को अपने पास बनाए रखने में सफल हो जा रहे हैं, जबकि दूसरी कंपनियां हैं तो उस संपत्ति के लिए पारदर्शी ढंग से बोली भी लगा रही हैं, है ना। जैसे कि इसमें ये भी है कि ये मानो ये जैसे उन्होंने कर्ज लिया है, ठीक है, किसी संस्था से, और उसके बाद जो है तो अपनी जो जमानत राशि है उस पर भी जो संपत्ति दी है तो उसमें भी वो अपने प्रकार से ऑनरशिप अभी मेंटेन रखे हुए हैं, साथ ही जो है तो उसको भी मतलब वो नहीं दे पाए हैं, उसमें असमर्थ हैं, फिर भी जो है तो दूसरी कंपनियाँ भी उसको लीगल तरीके से ही उसको भी उसमें उसमें भी बोली लगा लगा पा रही हैं, ना। तो इस प्रकार से एक तरफ तो वो डिफ़ॉल्ट कर रही हैं कंपनियां, फिर भी उनको इतनी ज़्यादा स्वतंत्रता उसमें बरती गई है कि मतलब कि इतनी ज़्यादा छूट दे दी गई कि फिर भी वो तो पूरी तरह से मतलब उसमें बोली लगाने में भी सक्षम है ना। तो इस ये मतलब कि कह सकते हैं कि ये प्रशासनिक थोड़ी सी यहाँ पर कोताही कहा जा सकता है इस चीज़ को कि इस तरह की चीज़ इससे जो है तो जो डिफ़ॉल्टर हैं उनके भी और मतलब हौसले ज़्यादा मजबूत ही होंगे इस इस तरह में, है ना। और वहीं आरबीआई के इस चीज़ के लिए जैसे कि 12 फरवरी 2018 के यहाँ पास हवाला दिया गया है कि उसके परिपत्र में एक प्रावधान था कि जो कर्जा कर्जदाता हैं तो कर्जदाताओं को जो भुगतान में यदि चूक होती है तो उनको मतलब कि एक प्रकार से चिन्हित होने के साथ ही जो दिवालिया प्रक्रिया है उसमें उनको लाना होगा, ठीक है। और कर्जदारों को जो मामला है तो कर्जदारों को जो मामला है उसको एनसीएलटी में यानी कि राष्ट्रीय कंपनी कानून अधिकरण में उसमें भेजने के पहले जो है तो 180 दिन के भीतर जो मामला निपटाने का वक्त है उन्हें देना था इस मामले में। लेकिन इससे एक फ़ायदा ये होता था कि ऐसे में क्या होता कि जो कर्जदार हैं तो उनके लिए ज़रूरी था कि वो भुगतान चूक होने से पहले ही जो वित्तीय संस्थान संपर्क करके जिसमें टाइम उसको बढ़ा देते बढ़वा दे सकते थे और अन्य स्रोत से जो है तो जो अंतरिम ऋण है उसके लेने के प्रयास करते, ठीक है। तो इससे ये चीज़ तो मतलब कि एक प्रकार से ऋण को चुकाने के लिए एक प्रकार से प्रोत्साहन है तक वो जिससे ऋण चुकाने में प्रयास कर सकते थे। लेकिन इस परिप्रेक्ष्य में जो है तो बारह फरवरी का हाई सुप्रीम कोर्ट का ये निर्णय आया था कि इसी मतलब इसी बारह फरवरी वाले मामले में दो, दो अप्रैल को ये मामला आया था, इसने इस चीज़ को निरस्त कर दिया था। तो इसको यहाँ पर राइटर ने काफ़ी मतलब कि एक भूल ही माना है, बहुत बड़ी भूल है। वहीं जो और यहाँ पर राइटर ने यह भी सजेस्ट किया कि जैसे इस इस मामले में जो है इस तरह यानी कि उसको जब सुप्रीम कोर्ट ने निरस्त किया है तो आरबीआई और सरकार दोनों को ही इस मामले में जो है तो पक्ष में मतलब अपनी दलील रखनी चाहिए थी, सामने इस चीज़ को प्रस्तुत करनी चाहिए थी। तो इससे जो है तो एक प्रकार से तो जो कर जो कर्जदार हैं तो उनको तो एक प्रकार से उनके हौसले और इस मामले में और ज़्यादा ही मजबूत ही होंगे इस इस तरह की यदि घटनाएँ होती हैं तो। वहीं जो सीमित देनदारी विधान प्रवर्तकों को जो निजी संपत्ति है अपने पास रखने की अनुमति देता है और गिरवी रखी गई संपत्ति को ही जब्त किया जा सकता है ना। तो इस प्रकार से ये भी तो एक प्रकार से प्रोत्साहन ही देना है ना उनको। तो वहीं यहाँ पास जैसे कि इन बैंकों पर अक्सर बड़े कर्जदारों के साथ मिलीभगत के आरोप भी लगते रहे। यहाँ पर जो अपनी सार्वजनिक बैंक हैं तो सरकार भी अब थोड़ा सा उसमें मतलब संयम ही बरतते है कि ज़्यादा मतलब ज़्यादा ऐसे बेतरतीब तरीके से ना दिए जाएँ ऋण वगैरह, है ना। तो वहीं जैसे बैंक बोर्ड ब्यूरो भी जो है सार्वजनिक बैंकों के बोर्ड में जो है तो अपने क्षेत्र के मतलब कि जो काफ़ी स्पेशलिस्ट हैं तो उनको ही मतलब नियुक्त करने की बात कर रहा है, सदस्य नियुक्त किए जाने की सिफारिश की थी। इसके अलावा जो तो एन सी एल टी है तो उसके पास भी जो बहुत से ऐसे मामले लंबित पड़े हुए हैं उनके भी मतलब कि ज़्यादा निपटान की ज़रूरत है ताकि इस चीज़ पे मतलब कि काफ़ी ज़्यादा कठोर कदम उठाया जा सके और बेहतर तरीके से इन चीज़ों पे मतलब क्रियान्वयन भी हो सके। तो इस दिशा में भी काम करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। साथ ही जो है तो बना है जैसे ये ऋण शोधन क्षमता दिवालिया संहिता और भारतीय ऋण शोधन एवं दिवालिया बोर्ड शायद जो तो उसको यानी उसी तरह अप्रासंगिक हो गया, जैसे कि सरफेसी एक्ट 2002 और ऋण वसूली अधिकरण जो हो गया। मतलब कि एक प्रकार से ये जिस उद्देश्य से इन कानूनों को बनाया गया था तो वो लगता है कि अपने मतलब कि अपने उद्देश्यों की पूर्ति भली-भांति नहीं कर पा रहे हैं ना, क्योंकि मतलब कि घट इस तरह की घटनाओं में ज़्यादा कोई सुधार देखने को नहीं मिल रहा है। तो एक प्रकार से ये असफल के तौर पर देखे यहाँ यहाँ पास देखे जा रहे हैं इस तरह के कानून। वहीं जो तो अब जो सरकार है तो यहाँ पास जैसे एल आई सी और कोल इंडिया है तो इसमें अपनी यहाँ पास राइटर ने सजेस्ट किया है कि किस प्रकार से अपने निवेश को सरकार बढ़ा सकती है ना, और इस समय वर्तमान में समय भी उसके अनुकूल है। जैसे एल आई सी है, कोल इंडिया, उसमें अपनी हिस्सेदारी जो है तो उसको साठ फीसदी पर कर दिया जाए, है ना, जिससे कि बाहरी और घरेलू स्रोत है उसमें संसाधन, उससे संसाधन काफ़ी ज़्यादा मतलब कि जुटाए जा सकते हैं। वहीं जो है तो एयर इंडिया है, एम टी एन एल है, बी एस एन एल है, उसमें भी संसाधन जो है तो काफ़ी ज़्यादा ऐसे नष्ट हो रहे हैं, तो उसको भी अब समय ऐसा है कि सरकार जो है तो इन कंपनियों में अपनी हिस्सेदारी को कम करके विदेशी निवेश जुटाने के लिए काफ़ी ज़्यादा प्रयास कर सकती है। समय उसकी काफ़ी ज़्यादा अनुकूल है यहाँ पास, है ना। वहीं ये जो सरकार का मतलब इस दिशा में जो कारपोरेट टैक्स को कम करके सत्रह परसेंट पे ला देना, ये भी एक प्रकार से इसी दिशा में सरकार का सकारात्मक कदम माना जा सकता है। यह कदम ये जो है तो काफ़ी ज़्यादा मतलब कि मांग में तेज़ी लाने के लिए काफ़ी ज़्यादा प्रभावी हो सकता है। लेकिन शर्त यहाँ पास ये भी है कि जैसे कंपनियाँ हैं तो ये अपनी जो उनकी आय वृद्धि होगी तो उस, उसका जो लाभ है तो कर्मचारी को भी दें और साथ ही साथ इससे काफ़ी ज़्यादा मतलब रोजगार रोज़गार भी जनरेट हो, है तब तो उसकी सार्थकता सिद्ध होगी और वहीं से मतलब प्राइस भी कम हो, है ना। वही निवेश बढ़ निवेश भी बढ़ सकता है इसके साथ, वही कर दरों का निवेश विकल्पों की तुलना में जो प्रतिस्पर्धी रहना भी ज़रूरी यहाँ पर बताया गया है राइटर को द्वारा। लेकिन इन कदमों का एक नकारात्मक पहलू ये भी यहाँ पर बताया है कि सरकार को जो तो इसी वित्त वर्ष में जो 1.4 लाख करोड़ रुपए जो कि कॉर्पोरेट टैक्स में कटौती करने के बाद जो राज राजस्व हानि होगी तो उसके भी लगभग चार फीसदी राजकोषीय घाटे के होने की भी एक आशंका व्यक्त हो रही है। वहीं जीएसटी परिषद ने भी मतलब कारोबारी धारणा की बहाली के लिए भी कई कदम उठाए हैं, जैसे कि ये होटल कमरे वगैरह उनमें जो तो जीएसटी कम कर दिया गया है। इससे क्या होगा कि विदेशी मतलब पर्यटन को भी ज़्यादा इस बढ़ावा इस दिशा में मिल सकता है इससे, इन कदमों से। वहीं जो हमारी भारतीय अर्थव्यवस्था है तो उसमें 5.8 अरब डॉलर का जो रकम है तो उदार धन प्रेषण योजना एलआरएस के तहत भी मतलब बाहर चली गई है। तो ये यहाँ पर एक प्रकार से यहाँ पे थोड़ी सी चिंता व्यक्त की गई, जबकि 2014 से 19 के दौरान इस तरह का जो कुल जो धन प्रेषण उदार धन प्रेषण योजना के तहत जो गया है बाहर तो लगभग पैंतालीस अरब डॉलर बाहर भेजे गए हैं। और इसकी तुलना में यदि बात की जाए 2009 से 2014 की अवधि में तो केवल 5.5 अरब डॉलर भेजे गए थे। इसके उलट यदि भारत में जो मतलब कि भारत में जो आया है प्रत्यक्ष विदेशी निवेश उसकी यदि बात की जाए तो वो 2018 में 4.2 मतलब 4.2 अरब डॉलर का रहा है। इसके बावजूद भी जो एलआरएस है उसके तहत मतलब कि बड़ी मात्रा में विदेशी मुद्रा का बाहर जाना एक प्रकार से चिंता का ही विषय है ना। निष्कर्ष के तौर पे यहाँ पर ये भी कहा जा सकता है कि जैसे कि 2024 तक अर्थव्यवस्था को 5 लाख करोड़ डॉलर जो पहुँचाने का माहौल एक प्रकार से बनाया गया है, तो भारतीय उत्पादों और सेवाओं के लिए एक प्रकार से कह सकते हैं कि जो घरेलू और विदेशी मांग है उनको बढ़ाने की जो बहुत ज़्यादा मतलब कि जो ज़रूरत है तत्कालीन, तो उसकी मतलब ये ध्यान को डाइवर्ट करता है इस तरह की मतलब जो 5 लाख करोड़ डॉलर के जो माहौल इस तरह के बनाए जा रहे हैं तो, है ना। तो इसलिए जो है तो यहाँ पास इस दिशा में राइटर ने मतलब कि ये बताया है कि जो लक्ष्य है तो उसको आसानी से हासिल करने के लिए जैसे कि इसमें आठ फ़ीसदी की वास्तविक वृद्धि दर हासिल करने के प्रयास करने की ज़्यादा ज़रूरत है और उसको मतलब कि बेहतर तरीके से जिससे कि रोज़गार ही मतलब कि बढ़ाने और गरीबी कम करने पे ज़्यादा हेल्प इनसे मिलेगी। तो इस आर्टिकल में इतना ही, चलते हैं अपने नेक्स्ट आर्टिकल पे। ये आर्टिकल है जन जन के सहयोग से स्वच्छ भारत, जो गजेंद्र सिंह शेखावत जी का आर्टिकल है, है ना। तो अभी जैसे कि यहाँ पास यहाँ पर राइटर ने जैसे कि यहाँ पास कोट किया है कि जैसे स्वच्छता को जैसे महात्मा गांधी भी स्वतंत्रता से ज़्यादा महत्वपूर्ण मानते थे, है ना, स्वच्छता को। तो वही जो उन यहाँ पास उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर के 2014 तक यदि देश के केवल लगभग 39% घरों तक ही शौचालय की सुविधा पहुँच मतलब थी, जो कि इसके अभाव में जो इस तरह की मतलब कि ये मात्र 39% होना मतलब कि बहुत ही ज़्यादा चिंता की बात थी, है ना। और इसके अभाव में तो न केवल यानी कि माताओं बहनों को भी बहुत ज़्यादा समस्याएँ होती थी, साथ ही बच्चों को भी विभिन्न प्रकार की बीमारियाँ समस्याएँ दुष्प्रभाव से पीड़ित होने पड़ता था, है ना। तो वही जो यानी कि मानवीय गरिमा के ये जो है तो मानवीय गरिमा के खिलाफ था, तो वहीं महिलाओं को स्वाभिमान पर भी एक प्रकार से आघात ही जैसा था। तो इसलिए जो है तो एक स्वच्छता की नितांत आवश्यकता देश में थी। वहीं गांधी जी ने जैसे अपनी युवावस्था में इन भारतीय भारतियों में जो स्वच्छता के प्रति उदासीनता थी उसको महसूस कर लिया था, है ना। उन्होंने किसी भी सभ्य और विकसित मानव समाज के लिए स्वच्छता के उच्च मानदंड की आवश्यकता को समझा था। गांधी जी हमेशा कहते थे कि कार्यकर्ता को गाँव की स्वच्छता और सफाई के बारे में जागरूक रहना चाहिए और गाँव में फैलने वाली बीमारियों को रोकने के लिए भी सभी ज़रूरी कदम उठाने चाहिए। महात्मा गांधी के यदि विचारों से प्रभावित ही मतलब कि उसी दिशा पे जो तो इस सरकार ने भी लगभग 2014 में जो स्वच्छ भारत अभियान की शुरुआत की थी, तो एक प्रकार से बहुत ही मतलब कि एक प्रकार से बहुत बड़ा ही ये सरकार का मुहिम था। और ये संकल्प जो है तो लगभग जन सह, जन भागीदारी और जन सहयोग के जरिए जो है तो एक स्वच्छ भारत के निर्माण में इस प्रकार से उसकी जो आज वो साकार भी होता दिख रहा है, है ना। और जो है तो यहाँ पर सरकार ने पाँच वर्ष में लगभग साठ करोड़ लोगों का एक प्रकार से बिहेवियरल चेंजेस जो किया है, ये परिवर्तन निश्चित तौर पे भारत में मतलब कि बहुत ही बड़ा परिवर्तन कहा जा सकता है।
ये पाँच वर्षों में जो स्वच्छ भारत अभियान है उस एक प्रकार से जन आंदोलन के रूप में ही बन चुका है ना। संभवतः जो दुनिया का मतलब कि सबसे बड़ा व्यवहार परिवर्तन कार्यक्रम के रूप में इसको माना जाता है। तो वहीं इसके जो परिणाम रहे जन आंदोलन के, ये एक प्रकार से इसको जो स्वच्छ भारत जो अपना दो अक्टूबर 2014 से प्रारंभ किया गया था मोदी सरकार के द्वारा, तो ये एक प्रकार से जन आंदोलन का इसका परिणाम ये रहा कि 2014 में जहाँ 39 परसेंट घरों में शौचालय था, वहीं ये सुविधा आज बढ़ कर के लगभग लगभग 99 परसेंट हो गई है स्वच्छता का कवरेज, जो कि एक प्रकार से भारत के लिए स्वच्छता के दृष्टिकोण से बहुत ही सकारात्मक वो है ना। और देश भर में लगभग लगभग दस करोड़ से ज़्यादा शौचालय का भी निर्माण हुआ है इस दिशा में। वहीं देश के तमाम ज़िले और सारे गाँव एक प्रकार से ओडीएफ हो चुके हैं ना। तो वहीं ये जो इस मामले में जैसे कि ये तो निश्चित तौर पे जन सहभागी और लाख मतलब कई स्वच्छाग्रही और सरपंच, स्वयं सहायता समूह, महिलाओं, बच्चों, अभिभावक, जन सामान्य, इनके सबके असामान्य परिश्रम का ही एक प्रकार से इसको प्रतिफल माना जा सकता है कि जो आज मतलब कि देश को इस प्रकार के लगभग निन्यानवे परसेंट स्वच्छता कवरेज हासिल हुई है। ये स्वच्छ भारत लगभग वस्तुतः एक बहुत बड़ा एक सामाजिक परिवर्तन और सामाजिक क्रांति का कार्यक्रम बन चुका है। स्वच्छ भारत लगभग भारतीय समाज को जोड़ने का महत्वपूर्ण कार्य भी किया है, जैसे कि सभी वर्ग और सभी धर्मों के लोगों ने भी एक साथ आकर के स्वच्छ भारत अभियान को सफल ही बनाया है। लोग मतलब कि आपसी मतभेद को भूल करके लगभग एकजुट होकर के जो तो इस दिशा में काफ़ी ज़्यादा लोगों ने मिलजुल कर काम भी किया है। और इस कार्यक्रम में तो लगभग लगभग इसके सकारात्मक परिणाम ये भी देखने को मिला कि इस कार्यक्रम ने महिलाओं को भी बहुत ज़्यादा मतलब कि अधिक मुखर बनाया है। साथ ही जैसे विभिन्न प्रकार की कुरीतियों पर भी प्रहार किया है, तो वहीं रोज़गार के अवसर भी काफ़ी ज़्यादा सृजित किए हैं। जैसे कि कई राज्यों में तो महिलाओं ने रानी मिस्त्री बनकर भी अपने मतलब कि नए रोज़गारों का सृजन भी हुआ है ना। एक ऐसा भी अनुमान यहाँ पास मतलब कि राइटर का है कि दस करोड़ शौचालय के जो निर्माण हुए हैं उसमें लगभग लगभग एटी थ्री करोड़ से अधिक ज़्यादा मानव दिवस रोज़गार भी पैदा हुए हैं, हुए होंगे। तो ये जो है तो इसे स्वच्छता कार्यक्रम ने मतलब कि महिलाओं के स्व सहायता समूह को भी इससे ज़्यादा बढ़ावा मिला है ना। तो जो खुले में शौच वाले मतलब गाँव हैं तो उनमें एक यहाँ पर से मतलब कि ये मतलब ये जैसे कि जो खुले में शौच वाले गाँव हैं तो उनमें जो डायरिया के मामले थे, है ना, तो वो ओ डी एफ यानी जो जहाँ पर ओपन डेफिकेशन वो फ्री था, वहाँ पर जो तो उनकी तुलना में जो डायरिया के मामले थे छियालीस परसेंट ज़्यादा पाए गए। तो ये यहाँ पर इससे भी देखा जा सकता है कि इसके मतलब कि स्वच्छता के क्या मायने हो सकते हैं। वहीं यूनिसेफ का भी एक अनुमान है कि मुख्यतः मतलब कि स्वच्छता की कमी के कारण जो है तो भारत के पाँच वर्ष से कम आयु के जो बच्चे हैं उनमें से लगभग थर्टी एट परसेंट बच्चे जो हैं शारीरिक और संज्ञानात्मक रूप से कुपोषित हैं। हाँ, यानी कि हमारी जो भविष्य का कार्यबल था तो इतना बड़ा मतलब कि हिस्सा जो है तो उनकी उस, उसकी उत्पादक क्षमता जो है तो पूरी तरह से इस प्रकार से प्रभावित हो रही है। तो ये भी मतलब कि एक चिंता का ही विषय तो, तो ये मतलब कि इस दिशा में सरकार का ये काफ़ी ज़्यादा प्रभावी कदम रहा ना स्वच्छ भारत का। वहीं जैसे कि भी बहुत सरकार के जैसे कि भी इस दिशा में इस तरह कदम और भी ज़्यादा और भी कई क्षेत्रों पे उठाए जाने भी उठाए जाने का मतलब कि प्लान है सरकार का। वहीं देश के हर घर तक मतलब कि इसको बेहतर तरीके से और सुनिश्चित करने सुनिश्चित करना, वही सभी लोग स्वच्छता की सुविधाओं से युक्त हों और स्वच्छ व्यवहारों को अपनाने की बातें भी यहाँ पास मतलब राइटर ने की है ना। वहीं अभी इसी में मतलब कि इसका जो नेक्स्ट फेज है ओडीएफ तो हो चुका, अब इसी में से यहाँ पास राइटर ने इस चीज़ का भी जिक्र किया कि जो ओडीएफ फेज़ के बाद अब यहाँ पास जो है तो सरकार का ओडीएफ प्लस का भी मतलब कि वो है ना, ओडीएफ प्लस कार्यक्रम भी चलाए जाएंगे। यानी कि ओडीएफ प्लस में ये होता है कि जैसे अभी तक ओपन डेफिकेशन फ्री था, तो उसमें से क्या है कि उसके नेक्स्ट टर्म में कि ये जो टॉयलेट वगैरह अच्छे हों, है ना, उसमें से और ये चीज़ें ज़्यादा मतलब कि इन चीज़ों पर फोकस किया जाएगा, है ना। टैंक वगैरह, सेफ्टी टैंक वगैरह काफ़ी अच्छे हों, उसमें से अच्छे से निपटान हो, इस इन चीज़ों पे अब ज़्यादा मतलब कि ध्यान देने की ज़रूरत है। ओडीएफ प्लस के तहत ये चीज़ें आती हैं ताकि मतलब गाँव में कूड़े कचरे वगैरह ग्रे वाटर हैं उनके भी मतलब कि सही तरीके से निपटान व्यवस्थित ढंग से हो सके, है ना। इसी क्रम में अब लगभग मतलब कि अब कल मतलब दो अक्टूबर को भी सरकार प्लास्टिक के मामले में भी इसी तरह के मतलब कि देशव्यापी जन आंदोलन की बातें मतलब चल रही हैं, तो निश्चित तौर पे काफ़ी अच्छी वो होगी हाँ। तो ये जन सहयोग सहभागिता लगभग हमारी वह पूंजी है जो इन कार्यक्रमों का क्रियान्वयन का माध्यम बनेगी। और यहाँ पर राइटर मतलब एक सकारात्मक मतलब कि आशा व्यक्त की, वहीं तभी जो है तो जन एक प्रकार से जन भागीदारी के साथ ही जो है गांधी जी के सपनों को स्वच्छ भारत बनकर तैयार होगा, हाँ। तो इस आर्टिकल पे चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पे। ये आर्टिकल है बदलाव और आशंकाएँ। यहाँ पर से राइटर मतलब कि इसमें जैसे कि यहाँ पर राइटर के कुछ डर भी यहाँ पर मतलब कि एक सस्पेंस व्यक्त किए गए भविष्य के लेकर के। जैसे कि इसमें से यहाँ पर से तीन चीज़ों को उन्होंने जिक्र किया है कि पहला है रोबोट, और दूसरा है उन्होंने इस जगह में जो उद्योगों में मतलब कि रोबोट की इनकी जो संख्या तेज़ी से बढ़ रही है। दूसरा है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, है ना, जिसका इस्तेमाल मतलब कि चालू ही हो गया है, बहुत तीव्रता के साथ हो रहा है। उसी तरह जैसे थ्री डी प्रिंटिंग वगैरह है कि एक प्रकार से हूबहू चीज़ें कुछ ही मिनटों में बना दी जाती हैं, है ना। तो इस तरह की इन तीनों ही तरह की जो तकनीक है तो अब एक प्रकार से इनका प्रयोग भी बहुत ज़्यादा मात्रा में शुरू हो गया है, ना। तो ये तीनों तकनीक दुनिया की जो चौथी औद्योगिक क्रांति है उसका मुख्य आधार भी है, है ना। थ्री डी प्रिंटिंग है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और रोबोटिक्स है। तो ये आशंका इससे लोगों का है और कुछ एक्सपर्टों का भी ऐसा मानना है कि इससे जो है तो बहुत मतलब भारी मात्रा में रोज़गार लोगों के छीन छिन जाएंगे, है ना। लोग काफ़ी ज़्यादा बेरोज़गार होंगे, ऐसी मतलब कि लोगों ने मतलब आशंकाएँ व्यक्त की हैं। और ये यही नहीं बल्कि कई विशेषज्ञों ने भी इसी तरह की आशंकाएँ व्यक्त की हैं। आज यदि देखा जाए कि मैकेंजी जैसी आर्थिक सलाहकार कंपनी है, उसका भी आकलन है कि जो चौथी औद्योगिक क्रांति है उसकी वजह से लगभग दुनिया के बयालीस देशों में अस्सी करोड़ लोग बेरोज़गार होंगे, यानी कि ये विश्व की आबादी का एक चौथाई लोग जो हैं तो बेरोज़गार हो जाएंगे। इस तरह के आशंकाएँ व्यक्त की हैं। वहीं कुछ अर्थशास्त्रियों ने इसी को देखते हुए जो है तो यूनिवर्सल बेसिक इनकम की भी अवधारणा पर ज़्यादा मतलब जोर देना शुरू कर दिया है। अभी जो मतलब कि पिछले उस पर इलेक्शन में जो तो हमारे राहुल गांधी ने भी इसी तरह का कुछ यूनिवर्सल बेसिक इनकम की बात की थी ना। तो उसी तरह की जो है तो ये एक प्रकार से इसको विकल्प के तौर पे अर्थशास्त्रियों का मानना है कि इसको विकल्प के तौर पे जारी रख रखा जा सकता है, जिससे लोग बेरोज़गार यदि हों तो उनका जीवन चलता रहे। वहीं हालांकि सभी इससे सहमत, इस तरह के व्यू से लोग ज़्यादातर कुछ असहमत भी हैं कि बेरोज़गारी लगभग लोग बेरोज़गार होंगे, इस मतलब इस चीज़ का खंडन भी करते हैं। कुछ लोग ऐसे मानते हैं कि जो चौथी औद्योगिक क्रांति होगी उसके बाद जो ए, मतलब कि बहुत से ऐसे जो हमारे पारंपरिक कौशल चल रहा है तो उस स्किल में काफ़ी ज़्यादा परिवर्तन करने की ज़रूरत है, क्योंकि वो स्किल जो है तो वर्तमान में चल रहा है तो वो बेकार हो जाएंगे, है ना। और उसके लिए होगी कि हम नए स्किल की ज़रूरत है, नए कौशल की ज़रूरत पड़ेगी। अब जिन्हें लोगों को मतलब कि जल्द ही सीख लें, वो मतलब सीख लेंगे जल्दी से ही। लेकिन जो एशियाई विकास बैंक उसके कुछ मुख्य अर्थशास्त्री ऑस्ट्रेलियन नेशनल यूनिवर्सिटी के फेलो मिस्टर जयंत मेनन की यदि बात की जाए तो उनका एक नया ही व्यू है ना, वो एक नए डायमेंशन सोचते हैं। वो मानते हैं कि यह भी संभव है कि जो चौथी औद्योगिक क्रांति है तो उसके बाद रोज़गार की संख्या कम होने के बजाय बहुत ज़्यादा मतलब बढ़ जाए, है ना। उन्होंने एक प्रकार से डिफरेंट या अपोजिट ही मतलब ऐसा व्यू रखा कि मतलब कि इससे रोज़गार घटेंगे नहीं बल्कि बहुत ज़्यादा मतलब बढ़ जाने की संभावना है। उनके तर्क भी है कि यदि यही यही यदि बात की जाए कि पहली औद्योगिक क्रांति के समय इसी तरह के लोगों के परसेप्शन थे ना, फिर यही कंप्यूटर क्रांति के समय भी हुआ, वही उसके बाद ये संचार क्रांति के बाद भी इसी तरह के हाल देखने के मिले, लोग रोज़गार कम होने की बात कर रहे थे लेकिन बहुत से रोज रोज़गार इससे क्रिएट हुए थे, है ना। तो उनका कहना है कि जो चौथी औद्योगिक क्रांति है उसके बाद कुल मिलाकर के उत्पादन की लागत तो कम होगी, साथ ही जिससे बाज़ार में मांग बढ़ेगी और अर्थव्यवस्था का जो काफ़ी ज़्यादा विस्तार होगा बड़े पैमाने पे, इससे जो है तो बहुत से रोज़गार के अवसर भी मिल बढ़ेंगे। वो ऐसा मानते हैं कि लोगों की लोगों का ऐसा सोचना समझना आसान है कि वे जो कर रहे हैं उसे जब मशीन से किया जाने लगेगा तो उससे रोज़गार छिन जाएगा, लेकिन जो पूरी अर्थव्यवस्था है उस पर उसके असर और दीर्घकालिक जो प्रभाव है उसको समझना तो नॉर्मल लोगों के लिए आसान नहीं है ना। तो उसके मतलब कि एक बहुत ज़्यादा सकारात्मक इसके परिणाम होंगे और रोज़गार इससे बहुत ज़्यादा जनरेट होंगे चौथी औद्योगिक क्रांति के इसके जो परिणाम होंगे। तो इसका एक अर्थ यह भी है कि जैसे बदलाव का जो शुरुआती दौर पे है थोड़ा सा जब चेंजेस होते हैं तो निश्चित तौर पे थोड़ा सा तो बदलाव आएगा, थोड़ा सा चेंजेस तो देखने को मिलेगा ही, लेकिन बाद में भले ही जो तो हालात पहले से और ज़्यादा बेहतर हो जाएंगे, है ना। ऐसे हालात का यदि हमें मतलब कि मुकाबला करना है तो उसके ये है कि सबसे पहले इसका यही तरीका अच्छा है कि हम बड़े पैमाने पे लोगों को पहले से ही इस चीज़ के बारे में एक नए कौशल, नए प्रशिक्षण देने की व्यवस्था शुरू कर दी जाए, है ना। जाए कि जो देश है ऐसा अच्छे तरीके से कर सकेंगे वही इस बदलाव का फ़ायदा उठा पाएंगे, यानी कि जो पहले से ही इस, इस मामले में सतर्क होकर पहले से ही मतलब कि सक्षम हो जाएंगे और तो वही जो है तो इन जो जो बदलाव होगा तो उसका बड़े पैमाने पे लाभ उठा सकेंगे, है ना। और यह समय जो है तो आगे की आशंकाओं से डरने का नहीं बल्कि नई व्यवस्थाओं को तैयार करने का है ना। तो बस आज के इस आर्टिकल में दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आज के लिए इतना ही दोस्तों, धन्यवाद।